हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का टैली की नई क्लास में। दोस्तों, आज हम लोग जो है टैली में लेज़र बनाना सीखेंगे। लेज़र में आप कोई भी खाता कैसे बनाओगे इसके बारे में मैं इस वीडियो के अंदर आपको पूरा कंप्लीट बताने वाला हूँ। इसके अलावा लेज़र के अंतर्गत आने वाले जितनी भी बातें होती हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो आप इस वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिएगा, साथ में आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो गलती कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले टैली को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर सर्च बार पे क्लिक करेंगे, इसके अंदर हम लोग लिखेंगे टैली। जैसे ही आप जो है टैली लिखना शुरू करोगे, टैली आपको यहाँ पर ऊपर की साइड में ही मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक करके टैली को ओपन कर लेना है। थोड़ा सा ये लोड लेगा, इसके बाद टैली प्रॉपर हमारे कंप्यूटर में जो है खुल जाता है। अब यहाँ पर आपको जो है वर्क इन एजुकेशन मोड वाले पे आना है। इसके लिए आप डब्लू प्रेस करिए और इसके बाद एंटर प्रेस करिए तो आप वर्क इन एजुकेशन मोड में आ जाएंगे। हमने जो है कल एक कंपनी बनाई थी कृष्णा जनरल स्टोर के नाम से, जो कि हमारी कंपनी खुली हुई है। अब हमको जो है कोई भी एंट्री करने के लिए लेज़र बनाने होते हैं, यानी खाते बनाने होते हैं। देखिए, कोई भी खाता हो, चाहे आप किसी व्यक्ति के नाम से खाता बना रहे हैं जैसे कस्टमर के नाम से, या फिर सप्लायर के नाम से, या फिर किसी सोसाइटी के नाम से खाता बना रहे हैं, किसी ट्रस्ट के नाम से खाता बना रहे हैं, किसी कंपनी के नाम से खाता बना रहे हैं, चाहे आप परचेज अकाउंट का खाता बना रहे हैं, चाहे सेल्स अकाउंट का बना रहे हैं, चाहे जीएसटी का बना रहे हैं, कोई भी आप खाता बनाएंगे तो वह आप लेजर के अंतर्गत ही जा कर के बनाएंगे, जो कि आगे हम लोग सीखेंगे। तो लेजर के अंतर्गत खाते बनाने के लिए आपको गेटवे ऑफ टैली के मेन विंडो में सबसे पहला ऑप्शन जो दिखाई देता है अकाउंट्स इंफॉर्मेशन का। ये जो अकाउंट इन्फो लिखा हुआ है, इन्फो का फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन। अकाउंट्स इंफॉर्मेशन पर ही आपको जाना है। जैसा कि हम उसी पर हैं तो हम क्लिक कर देंगे एंटर बटन, तो हम अकाउंट इंफॉर्मेशन पे आ जाएंगे। अब यहाँ पर जो है आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, पहला तो है ग्रुप्स और दूसरा है लेजर। तो ग्रुप्स के बारे में हमने बात कर ली है, आज हम लोग जो है लेजर के बारे में बात करेंगे। तो हम लोग जो है लेजर पे आएंगे कीबोर्ड का इस्तेमाल करके, इसके बाद जो है एंटर की को प्रेस करेंगे तो इसके बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर आप जो है लेजर्स दो तरीके से बना सकते हो, एक सिंगल लेजर और एक मल्टीपल लेजर। जैसे कि ग्रुप में मैंने आपको बताया था। सिंगल लेजर के अंतर्गत अगर आप लेजर बनाते हो तो आप एक लेज़र सिर्फ एक ही बार में बना पाओगे, यानी एक खाता सिर्फ आप एक ही बार में क्रिएट कर पाओगे। अगर आप जो है एक ही बार में ढेर सारे लोगों का यहाँ पर लेज़र बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जो है मल्टीपल लेज़र वाले सेक्शन में आकर के क्रिएट पर क्लिक करके लेज़र बनाने होंगे। तो दोनों के बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सिंगल लेज़र में। तो सिंगल लेज़र में आपको ये जो तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, पहला है क्रिएट, दूसरा है डिस्प्ले और तीसरा है अल्टर। क्रिएट ऑप्शन का इस्तेमाल करके हम लेज़र बनाएंगे, डिस्प्ले ऑप्शन का इस्तेमाल करके हमने जो लेज़र बनाया है उसे देखेंगे और अल्टर ऑप्शन का इस्तेमाल करके अगर हमने लेज़र बनाते वक्त कोई गलती की है तो उसको सही कर सकते हैं और साथ में अगर हम उस लेज़र को डिलीट करना चाहें तो डिलीट कर सकते हैं। इसी तरीके से मल्टीपल लेज़र में क्रिएट कर सकते हैं, डिस्प्ले कर सकते हैं और उसको अल्टर कर सकते हैं, यानी कुछ गलतियां की है तो उसको सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्रिएट वाले पे हम लोग जो है एंटर बटन दबाएंगे, या फिर आप देखोगे यहाँ पर सभी की शॉर्टकट भी है, जैसे क्रिएट में सी है, इसका डी है, इसका ए है और इसका आर है, इसका आई है और इसका टी है। इसी तरीके से अगर आप कीबोर्ड से ये वर्ड को प्रेस कर देते हो तो आप डायरेक्ट इन ऑप्शन में जा सकते हो, या फिर मैंने आपको बताया है कि जो कीबोर्ड में एरो बटन होते हैं उनकी मदद से हम ऊपर नीचे जा सकते हैं। तो हम क्रिएट वाले ऑप्शन पे हैं और इस पर हम जो है इंटर बटन को प्रेस करेंगे तो इसके बाद हमारे सामने लेजर क्रिएशन की विंडो खुलेगी। जिस भी व्यक्ति के नाम से हम लेजर बना रहे हैं उसका नाम यहाँ पर टाइप करना है। अगर हम किसी सोसाइटी या ट्रस्ट के नाम से बना रहे हैं, किसी बैंक के नाम से लेजर बना रहे हैं, सेल या परचेज का लेजर बना रहे हैं, तो वो नाम हमको यहाँ पर टाइप करना होता है। जैसे कि मैं जो है लेजर बना रहा हूँ कस्टमर के नाम से, यानी कि मेरी जो शॉप है वहाँ पर जो कस्टमर आते हैं जिनको मैं उधार माल बेचता हूँ उनके नाम से यहाँ पर मैं लेजर बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पर एक मोहन है जिसको मैं उधार माल बेचता हूँ, तो मैंने यहाँ पर जो है मोहन के नाम से लेजर बना दिया है। अगर आप चाहो तो जो मोहन की दुकान है उसके भी नाम से लेजर बना सकते हो। तो आप उस व्यक्ति के नाम से भी जो है लेजर बना सकते हो जिसको आप उधार माल बेचते हो, या फिर अगर उसकी कोई ट्रस्ट है, कोई दुकान है तो उसके नाम से, कोई बिजनेस है तो उसके नाम से आप जो है यहाँ पर उसका लेजर बना सकते हो। फिलहाल हम लोग जो है मोहन के ही नाम से लेजर बनाएंगे और यहाँ पर समझने के लिए मैं यहाँ पर जो है मोहन कस्टमर लिख देता हूँ ताकि ये पता चले कि ये कस्टमर है। यहाँ पर मैंने जो है मोहन कस्टमर लिख दिया है। अगर आप ये कस्टमर नहीं भी लिखोगे तो भी काम चल जाएगा, आप उसी व्यक्ति के नाम से ही सिर्फ खाता बना सकते हैं। अब खाता बनाने के बाद हमको जो है कीबोर्ड से एंटर की को प्रेस करना है। एंटर की को प्रेस करने के बाद यहाँ पर जो है एलियास मिल जाएगा, यानी इस व्यक्ति का अगर आप कोई सब नाम डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, वरना आपको इसी तरीके से छोड़ देना है। इसके बाद इसको एंटर की को प्रेस करना है। ये जो सबसे इम्पॉर्टेंट है यही है अंडर। ये जो खाता है वो किसके अंडर में आता है वो आपको यहाँ पर देना ज़रूरी है। अगर आप जो है गलत दे देते हो, यानी कि इस खाते को गलत ग्रुप में डाल देते हो तो अकाउंटिंग करने में दिक्कत होगी। जैसे कि ये जो मोहन है ये हमारा कस्टमर है, यानी हम इसको माल बेचते हैं तो ये जो है सन्ड्री डेबिटर के ग्रुप में आएगा, ठीक है, सन्ड्री डेबिटर। अभी आप देखोगे जैसे ही हम अंडर वाले सेक्शन में आए हैं तो राइट साइड में सारे के सारे ग्रुप्स की जो है लिस्ट आ गई है। अब हमको जो है यहाँ से सन्ड्री डेबिटर वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। अगर आप लेज़र को बनाते वक्त सही ग्रुप में नहीं डालते हो तो इससे आगे चल के काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। तो यहाँ पर जो है हम लोग या तो कीबोर्ड की मदद से जो एरो बटन है उसकी मदद से नीचे में साइड में आएंगे, या फिर आप जो है यहाँ पर टाइप करना शुरू कर दीजिए। जैसे सन्ड्री क्रिएटर होता है या डेबिटर होता है तो आप जैसे ही सन्ड्री लिखना स्टार्ट करोगे, यानी पहला लेटर से शुरू करना स्टार्ट करोगे तो ये इसमें से कम होते चले जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखना शुरू करता हूँ, मैंने लिखा सन्ड्री। जैसे ही मैंने लिखना स्टार्ट किया सन्ड्री तो देखोगे सन्ड्री से जो भी ग्रुप अवेलेबल हैं वो ऊपर की साइड में आ गया है। तो ये हमारा कस्टमर है तो इसको हम डेप्टर वाले ग्रुप में डालेंगे, सन्ड्री डेप्टर। अब हम जो है एरो की मदद से जो है सन्ड्री डेप्टर को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जो है एंटर की को प्रेस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है ये जो मोहन कस्टमर है ये हमारा सन्ड्री डेप्टर है, यानी कि ये हमारा देनदार है, हम इससे पैसे मांगते हैं, इसलिए हमने जो है इसे सन्ड्री डेप्टर में डाला है। इसके बाद जो है यहाँ पर मेंटेन बिल बाय बिल, ये आपका यस है, इसको जो है हमें नो करना है। अगर आपका भी यस है तो आप इसे एन प्रेस करिए, यानी एन प्रेस करते ही ये इसके बाद एंटर अगर की प्रेस करोगे आप तो ये नो हो जाएगा। इसको भी आपको नो ही रखना है। इसके बाद जो है हम लोग मोहन की एड्रेस डिटेल डालेंगे, यानी ये जो हमारा कस्टमर है उसका एड्रेस क्या है, यहाँ पर हम लोग जो है एंटर की को प्रेस करके यहाँ पर डालेंगे। एड्रेस पूरा आपको कंप्लीट डालना है। अगर आपका एड्रेस ज़्यादा बड़ा है तो आप दूसरी लाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए मैंने इतना एड्रेस लिख दिया है, अब मुझे दूसरी लाइन में लिखना है तो मैं एंटर की को प्रेस करूँगा, दूसरी लाइन में भी मैं एड्रेस डाल सकता हूँ। मान लीजिए आपका एड्रेस और बड़ा है तो आप दोबारा से एंटर की को प्रेस करके और भी यहाँ पर लाइन को ले सकते हो एड्रेस लिखने के लिए। अगर आपका एड्रेस कंप्लीट टाइप हो गया है तो आपको दोबारा से एंटर की को प्रेस करना है। इसके बाद जो आपका कस्टमर है, यानी जिसके नाम से आप लेजर बना रहे हो, वो इंडिया का रहने वाला है या कहाँ का रहने वाला है, ये यहाँ पर कंट्री आपको सेलेक्ट करनी है। राइट साइड में कंट्री की लिस्ट आ जाती है। इसके बाद फिर से आपको एंटर की को प्रेस करना है और इसके बाद यहाँ पर स्टेट भी आ जाएगा। ये जो आपका कस्टमर है वो किस स्टेट का है, तो ये यहाँ से आप स्टेट भी सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद फिर से एंटर की को प्रेस करना है और यहाँ पर उसका पिन कोड डालना है। तो अगर आपके पास कस्टमर का पिन कोड है तो आपको यहाँ पर इस तरीके से एंटर कर देना है। इसके बाद जो है आपको एंटर की को प्रेस करना है। ये जो प्रोवाइड बैंक डिटेल्स है ना, इसको आपको नो ही रहने देना है, यानी इसको हमको जो है यस नहीं करना है। इसके बाद फिर से हमको जो है एंटर की को प्रेस करना है, फिर से एक बार एंटर की को प्रेस करना है और फिर से एक बार एंटर की को प्रेस करना है। जब तक ये एक्सेप्ट का ऑप्शन नहीं आ जाता है तब तक हमको एंटर की को प्रेस करना है। अब देखिए यहाँ पर हमने बेसिक सी डिटेल डाली है, इसको आपको समझ लेना है कि जिसके भी नाम से आप लेजर बना रहे हो उसका नाम ऊपर लिखना है, उसका ग्रुप देना है कि ये जो आपने लेजर बनाया है वो किस ग्रुप में आता है। इसके बाद इन दोनों को नो करना है और जिसके भी नाम से आपने लेज़र बनाया है उसकी एड्रेस की डिटेल यहाँ पर डालनी है, यहाँ पर पिन कोड डालना है। बस ये छोटी सी डिटेल है, इसे आप इस तरीके से डाल करके यहाँ पर आप जो है इसको फिर से अगर एंटर की को प्रेस करोगे तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। यानी अब जो है हमारा लेज़र बन गया है। फिर से हमारे सामने ये लेज़र क्रिएशन की विंडो है। अगर आप दोबारा से लेज़र बनाना चाहो तो बना सकते हो, लेकिन अगर नहीं बनाना है तो अब जो है आपको स्केप की को दबा करके पीछे आना है। स्केप की को लगातार आप जब दबाओगे तो आप पीछे आ जाओगे, जैसा कि यहाँ पर हम लोग आ गए हैं। अब हमने जो लेज़र बनाया है उसको देखने के लिए हम लोग डिस्प्ले वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग डिस्प्ले पे आएंगे, एंटर की को प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमने जो मोहन कस्टमर के नाम से लेज़र बनाया है वो दिखाई दे रहा है।
कैश और प्रॉफिट एंड लॉस का लेजर हमेशा कंपनी में बने बनाए ही मिलते हैं। ये दो लेजर आपको पहले से बने बनाए मिलेंगे। इसके बाद जो है खुद से आपको अपना लेज़र बनाना होता है। तो ये जो हमारा मोहन है वो कस्टमर है, यानी ग्राहक है, उसके नाम से हमने लेजर बनाया है। इसी की डिटेल हमको डिस्प्ले करनी है, देखनी है, तो हम एंटर की को प्रेस करेंगे। उस पर आने के बाद उसकी डिटेल हमको दिखाई देगी। लेकिन हमको यहाँ पर ध्यान देना है कि हम अगर इसमें कुछ गलती हो गई है उसको सही करना है तो हम डिस्प्ले वाले में सही नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमें इसे अल्टर करना होगा। तो अल्टर करने के लिए हम लोग फिर से बैक की साइड जाएंगे, पूरा और बैक जाएंगे। इसके बाद जो है फिर से हम लोग अल्टर वाले पे आएंगे, इस वाले पे, ठीक है। अब हम जो है इसको एंटर की को प्रेस करेंगे। एंटर की को प्रेस करने के बाद आप कौन सा लेज़र का अल्टर करना चाहते हो, तो हम मोहन कस्टमर वाला जो लेज़र है उसका अल्टर करना चाहते हैं। उस पर आने के बाद हम लोग जो है एंटर की को प्रेस करेंगे। तो अब जो है जो भी गलती हुई है उसको आप सही कर सकते हो। जैसे कि मोहन कस्टमर है, आप चाहो तो इसका नाम चेंज भी कर सकते हो, या फिर एंटर बटन को दबाते हुए आगे की साइड में इसका अंडर अगर आपसे गलत हो गया है तो आप इसका ग्रुप जो है यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसके बाद आगे आने के बाद अगर आपका इसका जो है एड्रेस गलत हो गया है तो यहाँ से एड्रेस वगैरह भी आप चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश लिख देता हूँ। जो चीज़ें गलत हुई है उसको फिर से टाइप करने के बाद एंटर की को प्रेस करना है और इस एंट्री को आपको जो है पूरा का पूरा एक्सेप्ट करा लेना है यहाँ तक आने के बाद। अब जो है हमने इस लेजर के अंतर्गत अल्टरेशन कर दिया है, यानी सुधार कर दिया है। अब जो है हम एंटर की को प्रेस करके देख सकते हैं। अभी आप देखोगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है। फिर से हमको बैक जाने के लिए एस्केप की को दबाता है और लगातार दबाने के बाद आप बैक आ जाओगे। इसी तरीके से आपको जितने भी लेज़र बनाने होते हैं सेम यही प्रोसेस होता है। जब आप अपने सप्लायर का लेज़र बनाओगे, यानी जो आपको माल बेचता है, तो उस समय आपको ग्रुप में सन्ड्री क्रेडिटर डाल देना है। इसी तरीके से अगर आप बैंक के नाम से लेज़र बनाओगे तो बैंक में आपको जो है ग्रुप में बैंक अकाउंट डाल देना है। ठीक ऐसे ही अगर आप सेल अकाउंट का बना रहे हो तो आपको ग्रुप में सेल अकाउंट डालना है। अगर आप परचेज अकाउंट का लेज़र बना रहे हो तो परचेज अकाउंट डालना है। यहाँ पर मैं आपको परचेज अकाउंट का लेज़र बना करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं जो है लेज़र बना लेता हूँ। मैं चलता हूँ यहाँ पर क्रिएट पर। हम सिंगल ही लेज़र अभी फिर से बना रहे हैं। एंटर की को प्रेस करेंगे। यहाँ पर हम लोग जो है लेज़र क्रिएशन की विंडो में सबसे पहले तो नाम डालेंगे। मैं यहाँ पर परचेज का ही लेज़र बना लेता हूँ। मैंने परचेज यहाँ पे लिख दिया है। इसके बाद एंटर की को प्रेस करूँगा। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि परचेज जो है एक तो जीएसटी के साथ होता है और एक बिना जीएसटी का, यानी कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो बिना जीएसटी के ही खरीदे जाते हैं, यानी उस पर जीएसटी नहीं लगता है, और कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिन पर जीएसटी लगता है। तो लेजर बनाते वक्त आप ये थोड़ा सा चेंज कर सकते हो कि परचेज एग्जेम्प्टेड लिख सकते हो, यानी कि परचेज तो कर रहे हैं लेकिन एग्जेम्प्टेड है, यानी इस पर टैक्स नहीं लगेगा। या फिर अगर आप जो है एग्जेम्प्टेड नहीं लिख रहे हो तो purchase at the rate zero percent tax करके इस तरीके से लेजर बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं जो है परचेज एट द रेट और इसके बाद जो है ज़ीरो परसेंट और इसके बाद जो है स्पेस दबा करके टैक्स यहाँ पर टाइप कर देता हूँ।
तो इस तरीके से भी आप जो है लेज़र बन का नाम रख सकते हो, यानी परचेज का लेज़र बन रहा है लेकिन जीरो परसेंट टैक्स पर। इसके बाद जो है हम लोग एंटर की को प्रेस करते हुए नीचे की साइड में आएंगे। ग्रुप मैंने आपको पहले भी बताया है, फिर से बता देता हूँ कि हम जो भी लेज़र बनाएंगे उसका ग्रुप हमको सही देना है। तो यहाँ पर हमने जो है परचेज का लेज़र बनाया है, जिसकी वजह से ये जो है ग्रुप इसका जो रहेगा वो परचेज अकाउंट रहेगा। तो यहाँ पर हम लोग कीबोर्ड से टाइप करेंगे परचेज, या फिर आप इसमें से भी जो है जो कीबोर्ड में एरो बटन होती है इसमें भी आप जो है ये वाला सेलेक्ट कर सकते हो परचेज अकाउंट। तो हम यहाँ पर जी जैसे ही पी यू आर टाइप करना शुरू करेंगे तो यहाँ पर जो भी परचेज अकाउंट रहेगा वो आ जाएगा। तो हम एंटर की को प्रेस करके यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद जो है इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड, इसको हम जो है नो रख देंगे, इसको एन प्रेस करके नो कर देंगे एंटर की को प्रेस करते हुए। ये जो है नॉट एप्लीकेबल यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, टाइप ऑफ लेजर में नॉट एप्लीकेबल. इसके बाद जो है प्रोवाइडेड बैंक डिटेल, इसको नो ही रहने देना है और एंटर की को प्रेस करते हुए एक्सेप्ट करा लेना है। अब यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर एड्रेस वाले सेक्शन में हम गए ही नहीं, क्योंकि ये हमने परचेज का लेजर बनाया है, किसी व्यक्ति या ट्रस्ट के नाम से लेजर नहीं बनाया है। जब किसी व्यक्ति या ट्रस्ट के नाम से, सोसाइटी के नाम से, फर्म के नाम से जब आप लेजर बनाओगे तो ही उनका एड्रेस डालना होता है, लेकिन जब आप परचेज सेल का लेजर बनाओगे तो वहाँ पर एड्रेस नहीं डालना होता है। इसी तरीके से आप जो भी लेजर बनाओगे वहाँ पर थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी होती है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर मैं आपको लेजर बनाना तो सिखा ही रहा हूँ, लेकिन जब मैं आपको एंट्री करना सिखाऊंगा ना तो फिर भी हम लेजर बनाना सीखेंगे। इससे आपका टैली का जो बेस है ना वो पूरा मजबूत हो जाएगा कि किस तरीके से हमको क्या-क्या चीज़ें करनी होती है। तो आप बिल्कुल भी ना घबराएं, बस वीडियो के साथ जुड़े रहें, चैनल के साथ जुड़े रहें, वीडियो को लगातार देखते रहें, प्रैक्टिस करते रहें। आपको टैली सिखाना मेरा काम है। इसके बाद हम देखिए यहाँ पर क्या करेंगे कि ये हमारा सब कुछ हो गया है। आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो। परचेज का अगर आपको लेजर बनाना है तो नाम में परचेज इस तरीके से रख देना है, ग्रुप में आपको परचेज अकाउंट रख देना और कुछ नहीं करना है। इसके बाद हमको जो है इसको एक्सेप्ट करा लेना है। यहाँ पर आने के बाद एक्सेप्ट। अब जो है हमारा परचेज का भी लेजर बन गया है। हम जो है यहाँ पर बैक साइड में चलेंगे, यहाँ पर डिस्प्ले करके मैं दिखा देता हूँ आपको। डिस्प्ले पे जा करके देखिए यहाँ पर जो है परचेज का और मोहन दोनों लेजर हमने बना लिए हैं। मान लीजिए अगर आपको कोई इसमें से लेजर को डिलीट करना है तो हम क्या करेंगे, अल्टर पे जाएंगे, अल्टर पे एंटर करेंगे। यहाँ पर जो है जो भी लेजर को हमको डिलीट करना है उस लेजर को सेलेक्ट करके ओपन कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अब हमको जो है कीबोर्ड से अल्ट के साथ डी बटन दबाना है, अल्ट के साथ डी बटन। ये शॉर्टकट आप नीचे की साइड में भी देख सकते हो, जिस वर्ड के नीचे एक लाइन होती है उसको अल्ट के साथ दबाना होता है। ये आप यहाँ पर देख लीजिए, अल्ट के साथ डी मैं जैसे ही दबाऊंगा तो ये मुझसे पूछ रहा है कि क्या आप इसे डिलीट करना चाहते हो, और अगर मैं कीबोर्ड से एंटर की को प्रेस कर दूंगा तो ये डिलीट हो जाएगा।
लेकिन मैं डिलीट इसे नहीं करना चाहता हूँ। आप डिलीट करके देख लीजिए, हंड्रेड परसेंट ये काम करेगा क्योंकि आपके सामने है। मैं जो है एस्केप की दबा दूंगा क्योंकि मैं इसे डिलीट नहीं करना चाहता हूं। बस मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ तक बताया है। हम तो है पूरी तरीके से बैक चलेंगे। हमने सिंगल लेजर बनाना सीख लिया है। अब मैं आपको थोड़ा सा मल्टीपल लेजर भी बनाना सिखा देता हूँ। मल्टीपल लेजर बनाने के लिए हमको मल्टीपल लेजर वाले सेक्शन में आकर के क्रिएट वाले ऑप्शन पे आकर के एंटर की को प्रेस करना है। इसके बाद आपको सबसे पहले तो यहाँ पर ग्रुप देना है, यानी कि जिस ग्रुप के अंडर में आप लेजर को बनाना चाहते हैं वो ग्रुप आपको सबसे पहले ही दे देना है। तो जैसे कि मैं जो है सन्ड्री डेप्टर यानी जितने भी मेरे ग्राहक हैं उन सभी का एक ही बार में लेजर यानी खाता बनाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर जो है सन्ड्री डेप्टर टाइप करूँगा। ये देखिए मैंने सन्ड्री डेप्टर टाइप किया। देखिए यहाँ पर एक मैसेज आया था एरर का, यानी अगर आप स्पेलिंग गलत टाइप करते हो तो इस तरीके से स्पेलिंग एरर में मैसेज आता है, ठीक है। तो स्पेलिंग आपको सही टाइप करनी है, एस यू एन, जैसे ही हम एस यू एन टाइप करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। हम यहाँ से जो है ग्रुप को सन्ड्री डेप्टर वाला सेलेक्ट कर लेंगे, यानी कि जो भी हमारे कस्टमर हैं उन सभी का खाता हम एक ही बार में यहाँ से खोल सकते हैं। अब तो ये ज़रूरी तो नहीं है कि आपकी दुकान पे एक ही कस्टमर आता हो, ढेर सारे आपके कस्टमर होंगे जो उधार माल लेके जाते होंगे, तो उस समय हम चाहें तो एक ही बार में सभी का खाता यहाँ से खोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हम लोग सभी का नाम टाइप करना शुरू करेंगे। मैंने पहला लिखा राहुल, एंटर की को प्रेस किया। ओपनिंग बैलेंस में आपको कुछ नहीं देना है, बिल्कुल वैसे ही रहने देना है। इसके बाद एंटर की को प्रेस करना है। दूसरा नाम आपको यहाँ पर टाइप करना है, मैं यहाँ पर वैशाली टाइप कर देता हूँ। लिखने के बाद आपको फिर से एंटर की को प्रेस करना है। फिर से यहाँ पर जो है तीसरे कस्टमर का आपको यहाँ पर नाम टाइप कर देना है। तो अभी देखोगे हमने दो कस्टमर के नाम यहाँ पर टाइप कर दिए हैं जो कि अंडर में सन्ड्री डेप्टर्स यहाँ पर हैं। अब अगर हमको और भी कस्टमर के नाम ऐड करने हैं तो हम ऐड करते चले जाएंगे। मान लीजिए अगर आपका कस्टमर का नाम ऐड हो गया है या फिर कुछ गलत हो गया है तो आप उसको सही अगर करना चाहो तो जो बैक स्पेस बटन होता है ना, उससे आप जो है क्लिक करोगे तो पीछे आओगे। जितना आप बैक स्पेस को प्रेस करोगे उतना पीछे आओगे और एंटर की को प्रेस करोगे तो आगे आओगे। मान लीजिए हमारा ये कंप्लीट हो गया है तो हम एंटर की को प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट करा लेंगे। लास्ट में आपसे ये पूछेगा एक्सेप्ट, तो हम जो है इसको एंटर की को प्रेस करेंगे, ये एक्सेप्ट हो जाएगा। अब जो हमने मल्टीपल लेजर्स बनाए हैं उनको देखने के लिए हमको डिस्प्ले वाले में जाना है। मल्टीपल लेजर के डिस्प्ले वाले ऑप्शन में हमको इस पर जो है क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर जो है जिस भी ग्रुप के अंडर में आपने जो है कस्टमर के नाम को बनाया था यानी मल्टीपल लेजर बनाए थे, आपको जो है उसी ग्रुप को ओपन करना है। जैसे कि ये देखिए सन्ड्री डेप्टर हमसे हमने जो है बनाया था, तो हम पूरा नीचे की साइड में आएंगे सन्ड्री डेप्टर वाले इस पर, इसके बाद एंटर की को प्रेस करेंगे। तो जैसे ही हमने उस ऑप्शन पर आकर एंटर की को प्रेस किया तो आप यहाँ पर देख सकते हो सभी का नाम दिखाई दे रहा है। मोहन कस्टमर हमने पहले से ही बना रखा था, उसका भी नाम यहाँ पर आ गया है। और दूसरा हमने राहुल बनाया था, वैशाली, सभी का नाम आपको दिखाई दे रहा है। अब मान लीजिए इसमें से आपको किसी भी एक लेजर को डिलीट करना है या फिर उसमें कुछ संशोधन करना है, यानी कुछ गलतियां कर दी हैं आपने उसे सही करना है, तो उस कंडीशन में हम लोग पूरी तरीके से बैक आएंगे।
और बैक आने के बाद इस बार जो है हम लोग अल्टर पे क्लिक करेंगे। ये जो मल्टीपल लेज़र वाला है उसके अंदर अल्टर पे क्लिक करके एंटर की को प्रेस करेंगे। इसके बाद हम लोग जो है फिर से जो है सन्ड्री डेप्टर वाले ग्रुप में जाएंगे, सन्ड्री डेप्टर वाले में, और इसके बाद फिर से एंटर की को प्रेस करेंगे। यहाँ पर जो है आपका सभी का नाम आ जाएगा, जितने भी आपने कस्टमर के नाम से लेजर बनाए होंगे, जो भी आप सही करना चाहते हो उसे सही कर सकते हो। जैसे कि जो है मोहन कस्टमर की जगह मैं सिर्फ और सिर्फ मोहन ही टाइप करता हूँ, मैंने यहाँ पर मोहन लिख दिया और मैं एंटर की को प्रेस करते हुए इसको जो है एक्सेप्ट करा लूँगा, ठीक है। ये तो रही बात चेंज करने की, लेकिन अगर आपको जो है इन लेजर को डिलीट करना हो तो कैसे करोगे? यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इन लेजर को डिलीट करने के लिए आपको मल्टीपल लेजर वाले सेक्शन में अगर आप अल्टर करोगे तो वहाँ पर डिलीट वाला ऑप्शन डिसहाईलाइट है, यानी आप यहाँ से इन्हें डिलीट नहीं कर सकते हो। लेकिन फिर कहाँ से आप इन्हें डिलीट कर सकते हो, ये भी सवाल बनता है। तो इसके लिए हमें पूरा बैक आना है, ठीक है। बैक आप आइए, बैक आने के बाद अब देखिए मल्टीपल लेजर्स वाले के अंदर हमने क्रिएट डिस्प्ले अल्टर सीख लिया है। अल्टर में आप संशोधन कर सकते हो, लेकिन अगर डिलीट करना हो तो हमें सिंगल लेजर वाले अल्टर में आना होगा। डिलीट करने के लिए हमें जो है सिंगल लेजर वाले ऑप्शन में आकर के यहाँ पर जो है अल्टर पे क्लिक करना है और एंटर की को प्रेस करना है। अब यहाँ से आप जिस भी लेजर को जो है डिलीट करना चाहते हो उसको जो है ओपन करना है। तो मैं यहाँ पर राहुल वाला डिलीट करना चाहता हूँ, मैं इसको जो है एंटर की के प्रेस करके ओपन करूँगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आने के बाद अब आप देखोगे यहाँ पर जो डिलीट वाला ऑप्शन है वो हाईलाइट हो गया है, यानी अब जो है आप इसे आप डिलीट कर सकते हो। तो डिलीट करने के लिए हम लोग जो है अल्ट के साथ डी बटन को दबाएंगे और यहाँ पर वाई प्रेस कर देंगे या फिर एंटर की को प्रेस कर देंगे तो वो डिलीट हो जाएगा। देखिए यहाँ से राहुल डिलीट हो गया है। इसी तरीके से मैं वैशाली को भी आकर के यहाँ पर एंटर की प्रेस करके और अल्ट के साथ डी प्रेस करके डिलीट कर दूंगा, एंटर की को प्रेस करके, तो ये भी डिलीट हो जाएगा। इस तरीके से आप जो है लेज़र जो भी आपने बनाया है, चाहे वो मल्टीपल लेज़र में जा कर के बनाया है चाहे सिंगल लेज़र में जा कर के बनाया है, उन्हें आप डिलीट कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जब भी आप लेज़र बनाइए तो सिंगल लेज़र में बनाइएगा, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब हमने सिंगल लेज़र बनाया था तो वहाँ पर कस्टमर की डिटेल भी वहाँ पर भरने का ऑप्शन दिखाई दे रहा था, जो कि हमें मल्टीपल लेज़र वाले में नहीं मिल रहा था उनकी डिटेल को भरने के लिए, जैसे उनका जो है पिन कोड, एड्रेस वगैरह, ये सारी चीज़ें भरने का ऑप्शन नहीं मिला था। तो जब आप सिंगल लेजर क्लिक करके बनाओगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। फिलहाल इस वीडियो के अंदर हमने लेजर बनाना सीखा, मल्टीपल लेजर और सिंगल लेजर दोनों बनाना सीखा। साथ में मैंने आपको कुछ लेजर भी बना करके दिखाए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैं ये सारे लेजर आपको जब हम परचेज करेंगे या सेल करेंगे वहां से डायरेक्ट आप कैसे बनाओगे, इनके बारे में भी आगे आने वाली वीडियो में बताने वाला हूं। फिलहाल इस वीडियो को देखने के बाद आपको बस इसकी प्रैक्टिस करनी है कि किस तरीके से हम लेजर को बना सकते हैं, किस तरीके से उसे देख सकते हैं, किस तरीके से उसमें कुछ चीज़ें सही कर सकते हैं और कैसे डिलीट कर सकते हैं। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिएगा, साथ में आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आप हमारी नई नई वीडियो देख पाएँ। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।